आज बनाएंगे aloo do pyaza। कितना बढ़िया ग्रेवी है और टेस्ट जो है ना लाजवाब है और बनाना भी बहुत ही आसान है। चलिए शुरू करते हैं। इधर देखिए आलू देखिए हम छोटा-छोटा पीसेस में कट कर लिया हूँ। आलू को क्या करना है, पहला फ्राई कर लेंगे, ठीक है। आलू को फ्राई जब करें ना, उसमें क्या करें आप, एक चम्मच करीब आपको सॉल्ट डाल देना है, ताकि आलू का जो अंदर में ना सॉल्ट अच्छा से जाए और खाने का टाइम में अच्छा स्वादिष्ट लगे और आलू भी बढ़िया से पक जाएगा आपको, ठीक है। और आलू को आपको अच्छा तरीका से पका के जो फ्राई करके ना आपको निकाल लेना है। इधर देखिए आलू जैसे ही थोड़ा पक जाए, ऊपर से क्या करना है, कटा हुआ कैप्सिकम को आपको डाल देना है और इसमें डालेंगे सेम डाइस कटा हुआ आपका ऑनियन भी इसमें डाल देंगे। ऑनियन कैप्सिकम भी आप भी इस तरह से कट कर लीजिए और ऑनियन कैप्सिकम को ज़्यादा आपको फ्राई करना है, थोड़ा सा हल्का फ्राई करके आपको निकाल लेना है। और बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, आप घर पर आसानी से बना सकते हैं। आलू तो बहुत टाइप का बना के खाए होंगे, मगर इस तरह से आप एक बार बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी और आपका पार्टी में जैसे खाना बनता ना उस टाइप का ये ग्रेवी बनेगा। आप देखिए इधर देखिए इस तरह से देखिए गार्लिक है, अदरक है, टमाटर है, आपका ग्रीन चिली और प्याज हम देखिए इस तरह से कट कर लिया हूँ। पहले आपको क्या करना, आलू जैसे फ्राई हो जाए थोड़ा सा कढ़ाई में आपको ऑयल रखना है। पहले अदरक डाल देंगे और साबुत लहसुन को क्या करना है, आपको थोड़ा सा आपको फ्राई कर लेना है। दोनों को एकदम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जैसे इसमें फ्राई हो जाए, अब इसमें देखिए क्या ऐड करेंगे। देखिए इधर गार्लिक और आपका जो अदरक है ना दोनों फ्राई हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे आपका ग्रीन चिली। ग्रीन चिली देखिए आपको ज़्यादा स्पाइसी चाहिए तो आप भी और भी डाल सकते हैं, क्योंकि इसमें चिली पाउडर थोड़ा ऐड करूंगा, इसके लिए थोड़ा सा हम ग्रीन चिली का यूज़ किया हूँ। जैसे फ्राई हो जाए, अब इसमें देखिए कटा हुआ प्याज को डाल देंगे और थोड़ा सा आपको कैजू नट डालना है, जो टेबल स्पून होता है ना उसमें चार या छः टेबल स्पून करीब आप डाल दीजिए। डालने के बाद इसको अच्छा तरीका से ऑयल में थोड़ा सा पका लेंगे। जैसे पक जाए, अब इसमें डाल देंगे आपका कटा हुआ टमाटर को। टमाटर भी देखिए इस तरह से डाल देंगे। टमाटर जब डाले ऊपर से क्या करें, थोड़ा सॉल्ट डाल दे, जल्दी आपका जो ना ग्रेवी थोड़ा सा जो और टमाटर है बहुत ही जल्दी आपका सॉफ्ट हो जाएगा और जो ग्रेवी है ना आपका मसाला जो बन के रेडी हो जाएगा। अब इसमें डालेंगे आपको क्या ना, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा चिली पाउडर का क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ा कर डालेंगे। थोड़ा स्पाइसी आपको पसंद है तो और भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। अब इसको आपको मीडियम फ्लेम में इसको थोड़ा सा अच्छा से पकाना है, क्योंकि मीडियम फ्लेम में पकाएंगे ना मसाला आपको जलेगा नहीं और अच्छा तरीका से पक जाएगा। ये जैसे अच्छा तरीका से पक जाए, आपको क्या करना, थोड़ा सा फैन का नीचे आपको रख देना है, ठंडा कर लेना है। उसका बाद इसको एक तो बहुत ही अच्छा आपको पेस्ट बना लेना है, ठीक है। ये देखिए ऑयल भी कितना सेपरेट हो चुका है। अब मसाला भी देखिए मेरा कितना बढ़िया बना हुआ, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, पेस्ट कर लेंगे। मिक्सी में जब पेस्ट करें पूरा आपको फाइन पेस्ट कर लेना, ठीक है। मसाला देखिए मेरा इधर पेस्ट जब तक हो रहा, सेम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे, थोड़ा सा दालचीनी और थोड़ा सा ग्रीन इलायची थोड़ा सा फ्राई करने के बाद में पेस्ट को देखिए इसमें डाल देना है। पेस्ट देखिए कुछ इस तरह से बना हुआ, पेस्ट को आप डाल देंगे। डालने के बाद आपको क्या करना है ना, जो मिक्सी में बचा उसमें थोड़ा पानी डालिए और इसको अच्छा से वॉश करके इसमें डाल दीजिए। अब इसको अच्छा तरीका से आपको क्या ना भूनना है।
अब जितना अच्छा भुनेंगे ग्रेवी ना, ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा, कलर भी देखिए ऑटोमेटिक चेंज होता जाएगा और बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा, ठीक है। इंडियन का जो रेसिपी होता ना, आप ग्रेवी को जितना अच्छा से आप पकाएंगे, जैसे देखिए कढ़ाई में देखिए पूरा छूट चुका है, देखिए कढ़ाई में देखिए पकड़ रहा नहीं, मतलब आपका ग्रेवी देखिए पक रहा, ठीक है। ऑयल भी जो है ना सेपरेट हो रहा और आपको ऐसा लगातार आपको भूनते रहना, जैसे भूनेंगे ना मसाला क्या हो रहा, आपको ग्रेवी जो है ना ड्राई होता रहेगा, ठीक है। जैसे देखिए इस तरह से ड्राई हो चुका है, जाली जाली टाइप का आपका हो जाएगा ग्रेवी थोड़ा। अब इसमें क्या करेंगे ना, जो फ्राई किया है आपका आलू, कैप्सिकम और ऑनियन है, इसमें डाल देंगे। अब इसको थोड़ा सा अच्छा तरीका से भून लेना है आपको, ठीक है, ताकि थोड़ा आलू का अंदर मसाला अच्छा से जाए। आपको इसको ज़्यादा ग्रेवी बनाना नहीं है, थोड़ा सा आपको इसमें पानी डालना है। एक मिनट तक भून लेंगे, थोड़ा सा ऊपर से इसमें पानी डालेंगे। आप राइस बोलिए, रोटी बोलिए, जीरा राइस बोलिए, नान का साथ में बहुत ही अच्छा है। जो लोग वेजिटेबल डिश सोचते हैं क्या खाएंगे आलू का, तब ये डिश एक बार आप बना के देखिए, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत टेस्टी लगता। थोड़ा सा हल्का नमक डाल देंगे, आप टेस्ट करके डालिए, क्योंकि फ्राई का टाइम में नमक डाला हुआ था, टमाटर भी जब भुने उस टाइम भी नमक डाले। अब तो आप टेस्ट करके उसका थोड़ा सा नमक डालिए। ऊपर से डाल देंगे क्या ना, धनिया पत्ता इस तरह से डाल देंगे और इसको अच्छा तरीका से भूनेंगे। ये देखिए aloo do pyaza बनकर रेडी है। आशा करता हूँ आज का रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। ये देखिए कितना लाजवाब ग्रेवी बनकर रेडी है। फिर मिलेंगे ऐसे मज़ेदार और नए नए रेसिपी के साथ में।